हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता। आज मैं आप लोगों को French marigold के लिए Best soil mix दिखाऊंगी। ये सॉइल मिक्स में आप लोग marigold का कोई भी प्लांट लगाएंगे तो सबसे अच्छे रहेंगे। तो सबसे पहले दिखाती हूँ, ये एप्सम सॉल्ट है आधी चम्मच की जैसी तीन प्लांट के लिए। और साफ फंगिसाइड ली हूँ मैं एक चम्मच जैसी। रेत है यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट। वर्मी कंपोस्ट और किचन के खाद एक साथ मिक्स करके मैं ट्वेंटी परसेंट ली हूँ। तीन प्लांट है यहाँ पे, तो उसके हिसाब से मैं ट्वेंटी परसेंट ली हूँ। आप काउडंग खाद भी ले सकते हैं पुरानी दो साल। और ये मिट्टी में मैं तीन मुट्ठी नीम खली मिलाई हूँ। और कोकोपीट को अच्छी तरह से धो ले, धो के सुखा ले, फिर मिलाए। तो नीम खली ज़रूर डाले, तीन मुट्ठी मैं डाली हूँ, तीन प्लांट है तो। सरसों की खली एक मुट्ठी से कम, मेरे पास पुरानी सरसों की खली पड़ी हुई है, मैं उसी को डालूँगी। तो तुरंत प्लांट लगाना है। अगर आपके पास नई सरसों के खली है, नया लाया हुआ, तो आप लोग मिट्टी बना के ऐसे सारे potting mix को रख दे दस दिन, थोड़ी पानी छिड़क के उसके बाद दस दिन बाद मिट्टी को निकाले, सुखाए, फिर आप प्लांट को रिपोर्ट करें, तभी अच्छी होगी। और मैं सारी मिट्टी को अभी मिला के लगा लूँगी और अच्छी तरह से मिट्टी को मिलाना है। अगर आप लोग ऐसे ही सेम बनाना चाहते हैं और आपके पास सरसों की खली नहीं है लाई हुई नया नया, तो उसको आप ज़रूर बना के मिट्टी को रख दे, दस दिन बाद ही आप लोग रिपोर्ट करें, तब अच्छी होगी। जितनी उसकी गर्मी है सरसों की सारी निकल जाएगी, तो प्लांट को कोई नुकसान नहीं होगी। तो ऐसे ग्रो बैग में मैं लगाऊंगी, जो आठ इंच के पॉट होते हैं उससे थोड़ी छोटी है ये ये ग्रो बैग, इसी में लगा के रखूँगी। मेरे पास अभी गमले हैं नहीं। तो ये जो पॉली बैग में प्लांट है इसमें बहुत सारे रूट जकड़ गए हैं। ऐसे ही नर्सरी से ख़रीद के मैं लाई थी, तो बहुत ही छोटी पॉली बैग में लगाया हुआ है। तो मैं इसको रिपोर्ट करूँगी। तो ये ये जो प्लांट है जितना इसका लंबाई है उसके हिसाब से इसको आठ इंच से दस इंच का पट चाहिए। तो मैं अभी ग्रो बैग में लगा के ही रखूँगी और इसके दो चार पत्ते तोड़ देती हूँ जो पुराने हो गए हैं, सूख गए हैं। तो मैं खोल के आप लोगों को दिखाती हूँ इसके रूट में कितने बाउंड हो गए हैं। आप देखिए पूरा रूट जकड़ गए हैं, मिट्टी दिख ही नहीं रही है। तो इसके लिए मैं बहुत ही अच्छा सॉइल मिक्स तैयार की हूँ। आप लोग बिल्कुल ही ऐसे सॉइल मिक्स बनाएं अपने marigold के लिए, चाहे आप छोटे से पौधे को बड़ा कर रहे हैं या नर्सरी से ला रहे हैं, रिपोर्ट करें तो भी, भी यही मिट्टी में आप लगा सकते हैं। इसका मिट्टी आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल ही इसमें रेत वगैरह कोई मिक्स नहीं है, सिर्फ मिट्टी में लगाई हुई है और कुछ केमिकल खाद डाले होंगे। तो आप कोई भी वैरायटी का marigold का प्लांट लाए, जो मैं जो बताई हूँ सॉइल मिक्स, यही सबसे बेस्ट रहेगी आप लोगों को marigold के लिए। और इसके फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होगी। और आप जब ऐसे रिपोर्ट कर रहे हो प्लांट को ऐसे पॉली बैग से, तो ज़रूर आठ इंच के गमले में रिपोर्ट करें, तभी ये अच्छे से ग्रो होंगे। मेरे पास तो गमले नहीं थे, इसीलिए मैं ग्रो बैग में लगा के आप लोगों को दिखा रही हूँ।
और आप लोग जो मैं मिट्टी बनाई हूँ, सेम बिल्कुल ऐसे ही मिट्टी बनाएँगे तो बहुत ही अच्छी रहेगी। ये Best soil mix है marigold के लिए। आप potting mix को आधी भर ले ग्रो बैग में या पॉट में, उसके बाद आप प्लांट को निकाले होंगे पॉली बैग से तो इसको बिना रूट बॉल को डिस्टर्ब किए हुए धीरे से लगा दे, लगा के साइड साइड में मिट्टी डाल दे। और मिट्टी जो साइड में आप डाले होंगे तो उसको ज़रूर उंगली से या कोई लकड़ी के सहारा से चाप दे अंदर, ताकि कोई एयर गैप ना बच जाए। अगर आप बड़े पट में लगा रहे हैं या छोटे पॉट में लगा रहे हैं तो आप दो इंच का जगह खाली रखें पानी देने के लिए, या फिर कभी अगर आप खाद खाना इसका देना चाहें तो ज़रूर इसके लिए दो इंच खाली रखें और किनारे का मिट्टी लकड़ी या उंगली से ज़रूर दबा दे, क्योंकि इसमें हवा घुस जाएगी तो रूट फिर ख़राब होने लगेगी। तो ऐसे करके सारे प्लांट को लगा ले। लगा लेने के बाद आप पानी डालें इसमें। पानी डालने के बाद आप जो ये प्लांट है रिपोर्ट मैं की हूँ, इसका रूट बॉल को मैं थोड़ा भी डिस्टर्ब नहीं की हूँ। आप लोग भी अगर ऐसे बिल्कुल लगा रहे हैं रूट बॉल को बिना डिस्टर्ब किए हुए तो आप लोग डायरेक्ट सनलाइट में इसको रख सकते हैं, छाँव में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर रूट बॉल टूट जाते हैं तो ज़रूर आप चार से पाँच दिन छाँव में रखें, उसके बाद धूप में रखें। पानी डाल के मैं इसको सीधा रख दूँगी धूप में। और आप ऐसे मिट्टी बनाएंगे जैसे मैं बताई हूँ तो आप जैसे भी प्लांट लाए होंगे, जितने फ्लावर होंगे उसमें, उससे डबल फ्लावर आपका खिलेंगे। मैं जो सॉइल मिक्स बताई हूँ बिल्कुल वैसे ही बनाइए आप। और कोकोपीट इसीलिए डालना है ताकि मिट्टी को, मिट्टी का नमी बनी रहे और इसमें नमी का कमी नहीं होने देना चाहिए marigold में, तभी ये अच्छे से रहते हैं, खिलते हैं। तो bye friends, subscribe my channel please.